Hi guys, welcome back to another video of Koshin 4u. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए बहुत सारे लेटेस्ट अपडेट्स लेके आ चुका हूं pi network की तरफ से। सबसे पहले हाईलाइट्स को कंप्लीट करते हैं। अभी हाल फिलहाल के अंदर किस हिसाब से pi network का वैल्यूएशन मिल रहा है वो मैं आप सभी को प्रॉपर बताने वाला हूँ। मतलब वन pi का क्या वैल्यूएशन अभी हाल फिलहाल में चल रहा है। बाइंग एंड सेलिंग के बारे में आप सभी को पता चलेगा। कुछ पेमेंट्स प्रूफ दिखाऊंगा, कुछ टेक्निकल अपडेट्स भी हम कवर करने वाले हैं। बिटकॉइन वर्सेस pi network किस तरीके से pi network बेटर होने वाला है बिटकॉइन से वो आप सभी को पता चलेगा। और आप सभी के पास क्या क्या अपॉर्चुनिटी है जो लोग pi network को माइन करते हैं। कुछ pi network के अंदर पाइटोगो जो सर्विसेज हैं उसके अंदर चीज़ों को अनेबल किया जा रहा है, जिसमें आप होटल सर्विसेज, कैब सर्विसेज और भी डिफरेंट टाइप ऑफ सर्विसेज देख पाओगे। प्रमोशंस एंड एडवर्टाइजमेंट के बारे में आप सभी को पता चलेगा। कुछ इंटरनेशनल अपडेट्स हैं वो भी हम कवर करेंगे। तो वीडियो बहुत ही शानदार होने वाली है, तो वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक देखना, तभी आपको सारी चीज़ें अच्छे समझ में आएगी। और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें। एंड डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप जाके उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों हमारे फर्स्ट जो अपडेट है वो यही है कि वन pi का क्या वैल्यूएशन अभी हाल फिलहाल में मिल रहा है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है pi coin one Pi for ten thousand on excluding auction item, all products 100% paid with Pi, Pi at 800 USD money, all products Pi coin, Pi marketplace held once with transaction total 24,000 US dollars। तो यहाँ पे आप साफ-साफ देख पाओगे कि यहाँ पे वन pi का जो वैल्यूएशन बताया जा रहा है वो आठ डॉलर के आसपास बताया जा रहा है, जैसा कि आप स्क्रीन पे भी देख पाओगे। One Pi equals to eight hundred US dollars. और यहाँ पे दस हज़ार pi coin की बेसिकली ट्रांजैक्शंस हुई हैं और टोटल यहाँ पे जो अमाउंट हमें देखने को मिला है यूएस डॉलर्स के अंदर वो हमें चौबीस हज़ार यूएस डॉलर देखने को मिला है। तो अभी बहुत सारे लोग बोलेंगे कि ये बहुत ठीक ठाक अमाउंट मिल रहा है, बहुत सारे लोग बोलेंगे तो बहुत कम मिल रहा है। तो सबकी अलग अलग सोच है pi network के प्राइस को लेके, क्योंकि pi network का एक जीसीवी वैल्यूएशन है जो कि तीन लाख चौदह हज़ार यूएस डॉलर्स है। तो बहुत सारे लोग रिलेट करते हैं क्या हमें pi network का जो वैल्यूएशन है वो उसके जीसीवी वैल्यूएशन के हिसाब से मिलेगा। तो मैं आप सभी को यहाँ पे साफ-साफ क्लियर कर दूँ, जो जीसीवी वैल्यूएशन है वो सिर्फ और सिर्फ प्रमोशनल पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है। जिस तरीके से pi network जो होता है बेसिकली तो क्रिप्टो करेंसी है, बट बेसिकली जो pi है मैथमेटिक के अंदर उसका वैल्यूएशन क्या होता है 3.14 और ये इन्फिनिटी लेवल तक चलता है। तो इसी के हिसाब से इसको रखा गया है रिप्रेजेंट करने के लिए, ठीक है। और यहाँ पे आप सभी को वन pi का एट डॉलर के आसपास देखने को मिलता है, जो कि अभी ठीक ठाक चल रहा है। कहीं पे ये एक pi का तीस डॉलर भी मिल रहा है, चालीस डॉलर भी मिल रहा है। और यूएसए के अंदर तीस डॉलर से लेके नब्बे डॉलर के बीच में हमने ट्रांजैक्शंस देखी थी pi का जो फेस्ट हुआ था या उससे पहले भी हम देख चुके हैं। बट जो रियल वैल्यूएशन है pi network का वो हमें तभी पता चलेगा जब इसकी ऑफिशियल लॉन्चिंग होगी मार्केट के अंदर। और मैं आप सभी को बताऊं तो इसका जो वैल्यूएशन है एक डॉलर या एक डॉलर से आपको कम ही देखने को मिलेगा, क्योंकि जो pi network है बेसिकली फ्री की क्रिप्टो करेंसी है और उसके साथ पाई जो नेटवर्क है उसका एक प्रोडक्ट है पाई ब्रिज, उसका जो वैल्यूएशन है पॉइंट थ्री डॉलर के आसपास है। तो कहीं ना कहीं हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो pi network ऑफिशियली लॉन्च करेगा अपना कॉइन तो उसमें पॉइंट फाइव या पॉइंट सिक्स तो मिनिमम रहने वाला है। और एक डॉलर आप एक तरीके से मिड लेवल पे पकड़ सकते हो कि एक डॉलर आपको देखने को मिलेगा। हाईएस्ट हम बोल सकते हैं कि दो डॉलर, तीन डॉलर, चार डॉलर ऐसे कितना भी ऊपर जा सकता है। और ये सारी चीज़ें डिमांड एंड सप्लाई पे डिपेंड करती है, जिस हिसाब से मार्केट के अंदर pi network अपनी सर्विसेज को प्रोवाइड करने वाला है। एंड चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे माइग्रेट 50 मिलियन pi अगेन, तो यहाँ पे एक रिकॉर्ड आ चुका है, वापस से 50 मिलियन के आसपास पाई का माइग्रेशन कंप्लीट हुआ है। रिसेंट में ये जो डेटा है यहाँ पे अपडेट हो चुका है, जैसा कि आप सभी स्क्रीन वगैरह पे देख पा रहे हो। एंड चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। तो यहाँ पे जो pi network के फाउंडर हैं उन्होंने कुछ इन्फॉर्मेशन दी है। Watch a short video on the Pi home screen with pioneers from all over the world participating in Pi Fest and exchanging goods and services in Pi. तो पाई के अंदर अभी जो पाई फेस्ट हुआ था तो बहुत सारी वीडियो फुटेज भी आप सभी को पाई के होम स्क्रीन पे देखने को मिलेगी, जिसमें कि हर एक कंट्री को कवर किया गया है कि हर एक कंट्री के अंदर किस हिसाब से ट्रांजैक्शंस वगैरह की जा रही है। एंड गाइस अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि पाई ब्रिजेस की तरफ से आ चुका है। पाई ब्रिजेस के अंदर जिसको भी बिजनेस पार्टनर बनना है तो वो आप किस तरीके से बन सकते हो। और यहाँ पे लिखा गया है don't miss your chance to become a Pi Bridge business partner. So basically है क्या, the first round of business partner review has ended. After the system is stable we will be announce the next review. Let's follow social channels to kick receive official news from us. तो यहाँ पे आप सभी देख रहे हो एक जो फर्स्ट राउंड है वो हो चुका है और उसका बेसिकली रिव्यू भी आप सभी को पता चल जाएगा और नेक्स्ट भी आने वाला है। तो यहाँ पे इन्होंने एक रजिस्ट्रेशन का तरीका बताया है। तो रजिस्ट्रेशन के तरीके के अंदर चार चीज़ें हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बता दूँ, एक फॉर्म है रजिस्टर नाउ करके, ठीक है, इसका मैं आपको लिंक दे दूंगा। अगर आप सभी को करना है, जो पाई ब्रिजेस के साथ अपना क्रिएट करना चाहते हैं वो लोग कर सकते हैं। Create a Pi Bridge an account, ठीक है, आप सभी को अकाउंट क्रिएट करना है। कंडक्ट केवाईसी, ठीक है, केवाईसी का भी आपको देखना पड़ेगा वहाँ पे। और सेकंड चीज़ है user must have a Pi network wallet and PCT KYC, ठीक है। तो यहाँ पे आप सभी का pi network वॉलेट भी होना चाहिए और pi network की जो आपकी केवाईसी है वो भी कंप्लीट होनी चाहिए। थर्ड में है डिपॉजिट करना है आपको फिफ्टी थाउजेंड पाई बी, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड की बात कर रहे हैं Pi, and three hundred U S D T in your Pi Bridge app account. The developers will Lock it directly when you officially become a business partner. तो जैसे ही आप ऑफिशियली बिजनेस पार्टनर बन जाओगे तो ये ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा और ये फॉर्म भरने का लिंक है। तो दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ, जो लोग pi coin को ऑफिशियल को माइन कर रहे हैं और जिन्होंने पाई ब्रिजेस के साथ जुड़े हो तो आप ये चीज़ क्रिएट कर सकते हो। गाइस अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि पाइटोगो सर्विसेज की तरफ से आ चुका है और यहाँ पे हमें बहुत सारे डिफरेंट अपडेट्स देखने को मिलते हैं। जैसा कि बताया जा रहा है अभी हाल फिलहाल के अंदर pi network अपने हर एक प्लेटफॉर्म के लिए आगे बढ़ रहा है। जैसे हम बात करें होटल सर्विसेज की, कैब सर्विसेज की, ये सब चीज़ों की ये सर्विसेज मार्केट के अंदर प्रोवाइड कर रहा है और अपनी वेबसाइट के अंदर कुछ मेंटेनेंस भी इनका चल रहा है और वेबसाइट के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें ये अपडेट वगैरह भी कर रहे हैं। जैसा कि यहाँ पे लिखा भी गया है कि आप सभी के सामने यहाँ पे बताया जा रहा है कि कुछ कुछ कंट्रीज़ है, जैसे कि स्पेन कंट्री के अंदर बीच में अभी एक होटल सर्विसेज हमें देखने को मिली है और जब ऑफिशियली pi network का लॉन्चिंग वगैरह हो जाएगा उसके बाद आपको मैक्सिमम लोकेशंस के अंदर थोड़ी थोड़ी करके आपको और भी डिफरेंट टाइप ऑफ सर्विसेज देखने को मिलेगी। जैसा कि यहाँ पे पाई चैन गाना करके बताया जा रहा है, एक्स स्पेस का है और इसके साथ गेस्ट एक मीटिंग वगैरह बेसिकली करने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे प्रॉपर टाइमिंग वगैरह भी है जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो कल की टाइमिंग है। और पाईचैन ग्लोबल एंड पाइटगो और वर्कफोर्स पूल करके ये गेस्ट स्पीकर्स है जो आने वाले हैं। और यहाँ पे बेसिकली हॉनरेबल मेंशंस किन चीज़ों के बारे में बात की जाएगी तो बेसिकली पाई डोर है, पाई टैक्सी है, पाई हब है, पाई रिवोल्यूशन है, पाई सुपर चेन है, पाई पायलट करके है। तो मैक्सिमम चीज़ों का जो भी ये अपडेट होने वाला है आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा। और pi network हर महीने और हर हफ्ते कोई ना कोई कंट्री के अंदर कोई ना कोई मीटिंग कॉन्फ्रेंसेस को कंडक्ट कराता है, जिसके अंदर बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस भी आप सभी देखते हो और इनके ग्लोबल इवेंट्स भी होते हैं। जैसे रिसेंटली पाई फेस्ट भी हुआ था, वेब थ्री का भी आप देख चुके हो, पाई हैक्टन भी देख चुके हो और अभी और भी एक्साइटिंग एक्साइटिंग चीज़ें आने वाली हैं। एंड गाइस अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। तो यहाँ पे आप सभी देखोगे एक नेशनल स्टेडियम है जो कि वियतनाम के अंदर है, जहाँ पे स्टार्ट किया जा रहा है pi network की पेमेंट। और यहाँ पे बेसिकली फुटबॉल वगैरह का मैच वगैरह होता है। जैसा कि आप सभी देखोगे यहाँ से कोई भी कोई भी प्रोडक्ट खरीदेगा तो उसको जो भी पेमेंट करनी है पाई के अंदर करनी है और 100% ये एक्सेप्टेबल है। एंड गाइस अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि डॉरिस इन पाई की तरफ से आ चुका है। और अभी हाल फिलहाल के अंदर बहुत सारे लोकेशंस के अंदर pi network के प्रमोशंस तो आप देखते ही रहते हो, कार्स के भी प्रमोशंस आप देखते रहते हो, बट अभी रिसेंटली pi network का एक शोरूम ओपन हुआ है। मैं उसकी आप सभी को फुटेज दिखा देता हूँ कहाँ पे किस टाइप का लॉन्च हुआ है। तो यहाँ पे आप सभी देखोगे big congratulations to Indonesia Pi showroom. और यहाँ पे एक बहुत बड़ा इवेंट भी हुआ है। कुछ फुटेज आप सभी को मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। प्रॉपर तरीके से इन्होंने पीपीटी के थ्रू तीन घंटे का प्रॉपर सेमिनार वगैरह हुआ है, जिसके अंदर अच्छे तरीके से सारी चीज़ों को एक्सप्लेन किया है, कैसे कैसे इनकी टेक्नोलॉजीज़ काम करने वाली है, कौन कौन सी कार आप सभी को यहाँ पे लिस्टेड होते हुए देखने को मिलने वाली है, कितने वैल्यूएशन पे मिलने वाली है, वो सब चीज़ें यहाँ पे शेयर की गई हैं। और यहाँ पे आपको पाई शोरूम भी करके देखने को मिलेगा, जो कुछ और फुटेज है जैसा कि मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। अब मैं आप सभी को एक प्रॉपर वीडियो फुटेज भी दिखा देता हूँ कि किस टाइप का आप सभी को इंटीरियर वगैरह देखने को मिला है। तो इस टाइप का कुछ इंटीरियर हमें देखने को मिलता है, जिसमें बहुत सारे जो मेंबर्स हैं, पाइनियर्स हैं, एंगेज हो रखे हैं pi network के नई नई एक्साइटिंग एक्साइटिंग चीज़ों को करने के लिए और इस वाले शोरूम के लिए। और इसकी कार की भी फुटेज मैं आप सभी को यहाँ पे एक बार शो करता हूँ। तो यहाँ पे आप सभी को ये कार की फुटेज भी देखने को मिलेगी, बट ये जो फुटेज है ये चाइना की है। तो ऐसा चाइना के अंदर तो पहले ही स्टार्ट हो चुका था, जो कि आप पहले की फोटोज वीडियोस वगैरह में भी देख पा रहे हो। बट अभी क्या हो रहा है, रिसेंटली वियतनाम के अंदर, इंडोनेशिया के अंदर और भी डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस के अंदर ऐसे आप सभी को शोरूम्स वगैरह देखने को मिलने वाले हैं और कुछ कुछ जगहों पे और भी स्टार्ट हो रहे हैं। तो पहली ये एक ऐसी क्रिप्टो करेंसी है जो एक अलग ही लेवल पे अपना प्रमोशन कर रही है और अपनी लॉन्चिंग कर रही है, जबकि इसकी ऑफिशियल लॉन्चिंग अभी तक नहीं हुई, तब भी इतनी सारी चीज़ों को कंप्लीट कर रही है। जब इसकी ऑफिशियल लॉन्चिंग होगी तो पता नहीं क्या-क्या चीज़ें हमें देखने को मिलने वाली है जो कि हम सोच भी नहीं सकते। अब हम दोस्तों बात करते हैं pi network वर्सेस बिटकॉइन के बारे में, और यहाँ पे एक स्टेटमेंट आ चुकी है, बताया जा रहा है in development history of bitcoin it took 12 years to reach its all time high of 69,000 US dollars. जैसा कि आप सभी को पता है बिटकॉइन को 12 साल लगे थे, 2021 वो सन था जब इसने 69,000 यूएस डॉलर एक प्राइस हिट किया था और इंडियन करेंसी के अंदर 55 लाख रुपए। तो जितने भी लोगों ने बिटकॉइन पे भरोसा किया, पेशेंस रखा, उन सभी को उसका फल मिला, ठीक है। और इसी वजह से आज की डेट में सभी लोग क्रिप्टो करेंसीज के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट करते हैं और बिटकॉइन को तो बाय करना हर किसी के बस की बात नहीं है, क्योंकि बिटकॉइन दिन प्रतिदिन और एक्सपेंसिव होता जा रहा है। और इसने 2021 के अंदर ऑलमोस्ट 69,000 के आसपास का हिट किया था जो नंबर, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये अस्सी हज़ार डॉलर या नब्बे हज़ार डॉलर या एक लाख डॉलर ईजिली हिट कर सकता है बिटकॉइन। और इसकी जो प्रिडिक्शंस है, जो टेक्निकल एक्सपर्ट्स हैं, उन्होंने लगा रखी है 2024 में या 2025 के अंदर ये माइलस्टोन हिट हो जाएगा। अभी कुछ ही महीनों के अंदर, एक से डेढ़ महीनों के अंदर आपने देखा होगा कि बिटकॉइन तीस हज़ार डॉलर से पैंतीस हज़ार डॉलर पर गया, पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार डॉलर पर गया, चालीस हज़ार से चौवालीस हज़ार डॉलर पर गया। तो मतलब कि पंद्रह बीस हज़ार डॉलर इसने कुछ ही महीनों के अंदर इंक्रीज़ किया है अपना वैल्यूएशन। और धीरे धीरे करके 2024 में ये माइलस्टोन और आगे जाने वाला है, हर चीज़ ब्रेक करने वाला है। और यहाँ पे पूछा जा रहा है basically, so how will take for Pi to reach a conscious price of three lakh, ठीक है, समथिंग।
तो ये कौन से सन में जो ये जीसीवी वैल्यूएशन इन्होंने लिखा है वो कब तक जाएगा, या यहाँ पे आप सभी को जो pi network के डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूएशंस देखने को मिलते हैं तीन सौ डॉलर, चार सौ डॉलर, तो कब ये सब चीज़ें पॉसिबल हो सकती है। तो दोस्तों यहाँ पे सिंपल सा एक ही चीज़ है कि pi network जब ऑफिशियली लॉन्च होगा उसके बाद एक्चुअल चीज़ें पता लगेंगी, कितनी मार्केट वॉल्यूम है, किस हिसाब से इसकी ट्रांजैक्शंस, ट्रेडिंग्स वगैरह हो रही हैं, कितनी मार्केट के अंदर ये डिमांड क्रिएट कर रहा है, उस हिसाब से धीरे धीरे करके वैल्यूएशन बढ़ेगा। बिटकॉइन जो क्रिप्टो करेंसी है वो एक पैसों से माइन की जाने वाली क्रिप्टो करेंसी है। तब उसका जब वैल्यूएशन आया था जब स्टार्टिंग में तो पाँच पैसे के आसपास आया था, उससे भी कम आया था, ठीक है। और आज के डेट में आप जानते हो कितना बड़ा एक्सपेंसिव इसका प्राइस है। और बात रही pi network के बारे में, तो आप ये सोच के मत चलना कि आते ही वो पचास डॉलर, सौ डॉलर या उससे ऊपर चले जाएगा, ऐसा नहीं होने वाला। बहुत ही कम वैल्यूएशन होगा, एक डॉलर या उससे कम ही होगा, फिर धीरे धीरे करके वो वैल्यूएशन बढ़ेगा। बिटकॉइन को खुद को दस साल लगे तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि pi network को भी कम से कम तीन चार साल लगेंगे एक अच्छे खासे रेपुटेटेड वैल्यूएशन में आने के लिए, ठीक है। तो इसके लिए आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि जो pi network है एक फील्ड में काम नहीं कर रहा, ये N F T, metaverse, gaming, DAO और भी डिफरेंट टाइप ऑफ बिजनेसेस के अंदर ये काम कर रहा है। प्रोजेक्ट इसके और भी डिफरेंट टाइप ऑफ जगह पे काम कर रहे हैं, इसके लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स हैं। तो अगर आपके पास मतलब इन सभी टेक्नोलॉजी की नॉलेज होगी तो आप pi network से भी पैसा बना पाओगे और भी डिफरेंट क्रिप्टो करेंसी से पैसा बना पाओगे, क्योंकि आपके पास है नॉलेज। और जिसके पास नॉलेज नहीं होगी तो वो कहीं से भी पैसा नहीं बना पाएगा, इसको आप खुद ही जानते हो। और बाकी आप कमेंट करके बताना कि आपको क्या लगता है कि कब तक जो pi network का वैल्यूएशन है, जो ये जीसीवी बोलते हैं या जो भी आपको हाईएस्ट वैल्यूएशन लगता है pi network का, वो कब तक हिट हो पाएगा। सो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था। आई होप आपको समझ में आया होगा। अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।